Hello students, welcome to Genius Mentors. बच्चों, हम पढ़ रहे हैं class 10th science और class 10th science में बायोलॉजी सेक्शन में हम चैप्टर पढ़ रहे हैं हमारा life processes. बच्चों, चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम एनसीईआरटी से चैप्टर पढ़ रहे हैं। आपको एक एक टॉपिक जो एनसीईआरटी से है वो अच्छे से करवाया जाएगा। ये चैप्टर सिर्फ 10th के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आप 11th के लिए भी ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और 12th के लिए भी, यानी आने वाली क्लासेस के लिए भी ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसीलिए जितना ज़्यादा अच्छे से आप इस चैप्टर को अब पढ़ पाओ उससे ज़्यादा ही पढ़ें, ताकि आप आने वाली क्लासेस में भी इस चीज़ को अच्छे से इसका मतलब हेल्प ले सकें, इससे इसका उपयोग कर सकें। मतलब इसकी इंपॉर्टेंस ही इतनी ज़्यादा है कि अगर आप अच्छे से अब पढ़ लोगे तो आगे आपको उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, बेस बन रहा है आपका। तो लाइफ प्रोसेस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था? न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ा था, यानी कि न्यूट्रिशन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें हम खाने को खाते हैं, सबसे पहले खाने का इंटेक करते हैं और फिर उसको यूटिलाइज करते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं, उससे एनर्जी ऑब्टेन करते हैं। उस प्रोसेस को न्यूट्रिशन बोलते हैं। न्यूट्रिशन हमने दो तरह का पढ़ लिया है बच्चों, ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक। शॉर्ट में पढ़ा ना पहले तो। ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या था? वो मोड ऑफ न्यूट्रिशन, वो तरीका न्यूट्रिशन का जिसमें कोई ऑर्गेनिज्म अपना खाना स्वयं बनाता है, और हेटेरोट्रॉफिक में वो स्वयं नहीं बना पाता तो औरों पे निर्भर होता है। ठीक है, चाहे प्लांट्स पे, चाहे एनिमल्स पे, चाहे दोनों पे। इतना अच्छे से पढ़ लिया हमने, ठीक है, इतना अच्छे से आपको क्लियर हो गया है। अब हमने न्यूट्रिशन इन प्लांट्स को डिटेल में पढ़ना है, यानी कि प्लांट्स में न्यूट्रिशन कैसे होता है, जो कि हमने क्या पढ़ा था, प्लांट्स क्या करते हैं, ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं। प्लांट्स कौन सा मोड करते हैं? ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं। उसी को ही हमने डिटेल में पढ़ना है। ठीक है, यानी कि green plants are autotrophic. Green plants क्या होते हैं? ऑटोट्रॉफिक होते हैं, because they perform autotrophic mode of nutrition. ठीक है, and synthesize their own food by the process of photosynthesis. और ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कर रहे हैं तो क्या करते हैं? अपना खाना स्वयं बनाते हैं। सिंथेसाइज मतलब प्रिपेयर करना, अपना खाना स्वयं बनाते हैं by performing the process known as photosynthesis. Photosynthesis process करके, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करके वो अपना खाना स्वयं बना पाते हैं, कुछ सिंपल चीज़ों का इस्तेमाल करके, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे वाटर, जैसे सनलाइट, इन चीज़ों का इस्तेमाल करके प्लांट अपना खाना खुद बनाते हैं। हम अपना खाना कार्बन डाइऑक्साइड वाटर से नहीं बना सकते, हमें चाहिए या तो प्लांट से ऑब्टेन चीज़ें या एनिमल से ऑब्टेन चीज़ें, और उनसे फिर हम अपना खाना पकाते हैं।
ठीक है। लेकिन ये क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लिया, वाटर लिया, सनलाइट लिया और खाना बना दिया। तो इस प्रोसेस को फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। फिर इन फोटोसिंथेसिस, अब फोटोसिंथेसिस में आप इस शब्द को तोड़ दो, फोटो का मतलब होता है लाइट, ठीक है, फोटो का मतलब होता है लाइट, सिंथेसिस का मतलब है किसी चीज को प्रिपेयर करना, किसी चीज को बनाना। तो photo means light and synthesis means to build, यानी कि किसी चीज को बनाना, वो सिंथेसिस का मतलब हो गया। यानी कि पूरा मतलब हुआ लाइट की वजह से बनाना, क्या बनाना, अपना खाना बनाना, उस प्रोसेस को फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। लाइट की मदद से अपना खाना बनाना प्रोसेस क्या कहलाएगी, photosynthesis. The process by which green plants, ऐसी प्रोसेस जिसमें ग्रीन प्लांट, ग्रीन प्लांट क्यों, क्योंकि उनके पास ग्रीन पिगमेंट होता है, उस पिगमेंट का नाम क्या होता है बच्चों, क्लोरोफिल, ठीक है। तो green pigment make their own food, अपना खाना बनाते हैं किस फॉर्म में, ग्लूकोज की फॉर्म में, जिसका फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, C for carbon, H for hydrogen, O for oxygen. तो ग्लूकोज की फॉर्म में खाना बनाते हैं फ्रॉम कार्बन डाइऑक्साइड, पहले सी ओ टू लेंगे, दूसरा वाटर लेंगे, by using sunlight energy, sunlight energy का इस्तेमाल करेंगे in the presence of chlorophyll, किसकी मदद से, क्लोरोफिल की मदद से। What is chlorophyll? Chlorophyll is a green pigment जो प्लांट के पत्तों में मिलता है, हरे पत्तों में मिलता है, इसीलिए ही ग्रीन प्लांट इस प्रोसेस फोटोसिंथेसिस को कर पाते हैं। The process of photosynthesis take place in green leaves of plant. आपको बच्चों पता होना चाहिए सबसे पहले कि सिर्फ और सिर्फ जो ग्रीन प्लांट्स हैं, ग्रीन प्लांट्स परफॉर्म फोटोसिंथेसिस, सिर्फ ग्रीन प्लांट्स ही फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि ग्रीन प्लांट्स के पास ही होंगे ग्रीन लीव्स, ग्रीन प्लांट्स के पास ही होंगे ग्रीन लीव्स, और ग्रीन लीव्स में होता है ग्रीन पिगमेंट जिसको हम बोलते हैं क्लोरोफिल। क्या समझ में आया? आपसे पहला पूछा जाएगा क्या नॉन ग्रीन प्लांट्स जो होते हैं, जो नॉन ग्रीन प्लांट्स होते हैं, क्या वो फोटोसिंथेसिस कर पाएंगे? आंसर आएगा नो। क्यों? क्योंकि जो सिर्फ ग्रीन प्लांट्स होते हैं वही फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। अब पूछा जाएगा क्यों? क्योंकि ग्रीन प्लांट्स के पास ग्रीन लीव्स होते हैं और ग्रीन लीव्स जो होते हैं उनके अंदर ग्रीन पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, और जिसके पास क्लोरोफिल नाम का ग्रीन पिगमेंट होगा वही फोटोसिंथेसिस कर पाएगा। जिसके पास ग्रीन कलर का ये पिगमेंट नहीं है, ग्रीन पिगमेंट नहीं है क्लोरोफिल, वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा। ठीक है, अब फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है इसमें चार चीजों का बहुत ज्यादा रोल है कि वो चार चीजें तो होनी ही होनी चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए। Number one carbon dioxide, Number two water, number three sunlight energy and the number four is chlorophyll. ये चार चीजें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को परफॉर्म होने के लिए। क्या चार चीज़ें हैं बच्चों? सबसे पहले carbon dioxide which is can be written as CO two, जिसे आप सी ओ टू की फॉर्म में भी लिख सकते हो। देन वाटर जिसे आप एच टू ओ लिखते हो। थर्ड है सनलाइट एनर्जी यानी कि सूरज की रोशनी, और चौथा है chlorophyll which is the green pigment that is present in the green leaves of the plant. Plant के हरे पत्तों में जो ग्रीन कलर का पिगमेंट प्रेजेंट होता है उसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। And these are the four essential conditions. Essential मतलब बहुत ज़रूरी। ये चार वो एसेंशियल कंडीशंस है, रिक्वायरमेंट है जिनके द्वारा ही प्लांट फोटोसिंथेसिस परफॉर्म कर पाएगा, वरना नहीं कर पाता। तो फोटोसिंथेसिस क्या हुआ? प्लांट अपना खाना बना रहा है लाइट एनर्जी का इस्तेमाल करके। जो जो चीजें हैं वो आपको समझ में आ गई। यहाँ पर ये इमेज क्या दिखा रही है? वही बात दिखा रही है। देखो ये फूल कितना खुश है। क्यों खुश है? क्यों इसी से लाइट एनर्जी भी मिल रही है, कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल रही है, नीचे से वाटर भी मिल रहा है, तीन चीजें, और क्लोरोफिल इसके पास है ही। और इन चीजों से इन्होंने क्या किया बच्चों? इस चीज से इन्होंने अपना खाना ग्लूकोज की फॉर्म में बनाया। किस फॉर्म में बनाया है? ग्लूकोज की फॉर्म में खाना बनाया है और साथ में ऑक्सीजन भी रिलीज हुई है। अब जो पेपर में पूछी जाने वाली बात है वो सुनो, वो है रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस की क्या रिएक्शन होती है? देखो बच्चों, जब आप ऐसे लिखते हो ना कि एक तरफ तो लिखना होते हैं रिएक्टेंट या जो चीजें यूज हुई हैं, फिर एरो लगता है और फिर इस तरफ लिखा जाता है प्रोडक्ट्स, क्या क्या बने। ठीक है, एक तरफ वो चीजें लिखी जाती है रिएक्टेंट्स, एक तरह से वो चीजें लिखी जाती हैं जो यूज हुई हैं, जो यूज हुई हैं वो एक तरफ लिखी जाएंगी। फिर जो एरो बनाकर जो साइड में दूसरी साइड लिखी जाती है वो लिखी जाती है जो रिलीज हो रहा है, जो बन रहा है, रिलीज हो रहा है या जो फॉर्म हो रहा है, ठीक है, जो बन रहा है। तो इस हिसाब से क्या क्या चीजें इस्तेमाल होती हैं बच्चों, तो सबसे पहले होती है कार्बन डाइऑक्साइड जिसे हम बोलते हैं CO2, सिक्स सी ओ टू, ठीक है, plus twelve H two O. C O two यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, ट्वेल्व एच टू ओ यानी कि वाटर, फिर लगा दो एरो, एरो लगाकर ऊपर तो आपने लिखनी है सनलाइट और नीचे लिख दो क्लोरोफिल चाहिए, ठीक है, यहां तक क्लियर हुआ। सिक्स सी ओ टू यानी कि six molecules of carbon dioxide plus twelve H two O यानी कि twelve molecules of water, arrow लगाया, ऊपर लिख दो सनलाइट एनर्जी, नीचे लिख दो क्लोरोफिल, ठीक है। उसके बाद अब एरो लगा के हमने बताना है प्रोडक्ट क्या क्या बने। तो बच्चों आपने क्या याद रखना है, C six H twelve O six, this is the formula of glucose. Glucose बना, ये तो बन गया प्लांट का खाना, ठीक है, plus six molecule of oxygen, साथ में क्या रिलीज हुई, ऑक्सीजन, ठीक है, साथ में क्या रिलीज हुई बच्चों, ऑक्सीजन रिलीज हुई, और छह मॉलिक्यूल्स वाटर के, ठीक है। तो प्रोडक्ट में तीन चीजें आई हैं, तीन चीजें क्या क्या आई हैं, प्लांट ने ग्लूकोज की फॉर्म में तो अपना खाना बना लिया, C six H twelve O six plant ने ग्लूकोज की फॉर्म में खाना बना लिया, छह मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन के रिलीज हो गए और छह मॉलिक्यूल्स वाटर के। तो ये पूरी की पूरी क्या है, कंप्लीट रिएक्शन है फोटोसिंथेसिस की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछी जाने वाली है, इसीलिए स्टार बनाओ और इसको समझो कि रॉ मटेरियल यूज हुए, चार कंडीशंस है, carbon dioxide, water, sunlight and chlorophyll. खाना बना ग्लूकोज की फॉर्म में, साथ में ऑक्सीजन रिलीज हुई और साथ में वाटर। तो कंडीशंस यहाँ पे लिख दी हैं ताकि आप इस तरह से नोट्स बना सको। Sunlight, chlorophyll, carbon dioxide, water का इस्तेमाल होता है। अब मेन बात यह है कि ये जो चारों चीजें हैं ये प्लांट किस किस प्रकार ले पाता है। प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड कैसे लेता है, प्लांट वाटर कैसे लेता है, प्लांट के पास क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होती है और प्लांट सनलाइट कैसे इस्तेमाल करता है। मेन तो सिर्फ बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का है कि प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से लेता है और प्लांट जो वाटर है वो कैसे लेता है, दोनों लेते कैसे हैं। ये पेपर में टू मार्क्स में क्वेश्चन भी आ सकता है कि how plant obtain carbon dioxide, carbon dioxide को वो प्राप्त कैसे करता है। सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट कहाँ पर है, कहाँ मौजूद है, हमारी हवा में, हमारी सराउंडिंग्स में, हमारी एयर में, ठीक है। So air is a mixture of gases, आपको पता ही है। तो एयर में कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, यानी कि the green plant take carbon dioxide from air for photosynthesis. सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए ना, जिस चीज की प्लांट को जरूरत है, आवश्यकता है, वो है कहाँ, वो प्लांट के अंदर है या रूट में है कि हवा में है, कहाँ है। तो carbon dioxide is present in the air, carbon dioxide कहाँ है, हवा में है, और वहां से प्लांट को वो लेनी है फोटोसिंथेसिस करने के लिए। तो कैसे ले पाएगा? The carbon dioxide gas enter the leaf of the plant through stomata present on their surface. सबसे पहली बात बच्चों, जो भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ग्रीन प्लांट्स के लीव्स में टाइनी पोर्स प्रेजेंट होते हैं। सुनो एक बार अच्छे से, देखो ये बात इसी तरह से आपको याद करनी है, समझनी है कि ग्रीन प्लांट्स के जो पत्ते होते हैं उनमें छोटे छोटे टाइनी पोर्स यानी कि छिद्र प्रेजेंट होते हैं, जिसे हम स्टोमेटा बोलते हैं। उन स्टोमेटा के द्वारा ही कार्बन डाइऑक्साइड पत्तों के अंदर आती है और पत्तों में ही चाहिए क्योंकि photosynthesis occurs in the green leaves of plant. Photosynthesis पत्तों में ही होती है प्रोसेस, तो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए तो वो कहाँ चाहिए? पत्तों में ही चाहिए। पत्तों में टाइनी पोर्स स्टोमेटा प्रेजेंट होती है, जिसकी वजह से पत्तों के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का एंट्री होना होता है। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है कि जो पत्ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड पत्तों में एंटर करती है थ्रू the stomata. Stomata क्या है? Stomata are the tiny pores, tiny pores present on the surface of leaves. Leaf के जो सरफेस पर मिलने वाले जो टाइनी पोर्स प्रेजेंट होते हैं उन्हें स्टोमेटा कहा जाता है और उसी के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड की एंट्री हुई। अब स्टोमेटा के अंदर जो पोर हैं बच्चों, ईच स्टोमेटल पोर, वो जो छोटे छोटे छेद हैं, is surrounded by a pair of guard cells. Guard cell से सराउंडेड होते हैं, यानी कि इस तरह से स्टोमेटा का स्ट्रक्चर होता है। यानी कि स्टोमेटा के स्ट्रक्चर में आपको दो इस तरह के गार्ड सेल मिलते हैं। ये क्या मिले हैं बच्चों? गार्ड सेल मिले हैं। ठीक है, ये इनका न्यूक्लियस हो गया और ये इस तरह से इसकी कवरिंग होती है। ठीक है, अंदर क्या है ये? Guard cell. हर एक स्टोमेटल पोर में दो जो कवरिंग है ना उसकी दो गार्ड सेल्स होते हैं। ये जो है इस टाइम पे तो ये ओपन है और ये अगर इस तरह से है तो क्लोज है। क्लोज में बिल्कुल अगर क्लोज है ना बच्चों तो ना तो कोई चीज अंदर जाएगी ना बाहर जाएगी। जैसे गेट होते हैं ना, गेट बंद हो गया तो फिर थोड़ी हम अंदर बाहर जा सकते हैं उस गेट से, लेकिन अगर वो ओपन है तो जा सकते हैं। तो स्टोमेटल पोर, ये देखो यहाँ पर तो स्टोमेटा ओपन है, स्टोमा ओपन, क्योंकि ये चीज आपको यहाँ दिख रही है बच्चों, ये, ये गार्ड सेल है। देखो एक ये है किडनी शेप और एक ये राजमा की शेप होती है ना वैसी। बीच में आपको यहाँ स्पेस दिख रहा है, बीच में आपको यहाँ स्पेस दिख रहा है, ये बताता है कि स्टोमेटा ओपन है।
और यहाँ पर कोई स्पेस नहीं है, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई स्पेस नहीं है। ये बताता है कि स्टोमेटा क्लोज है। स्टोमेटा ओपन हो तो कार्बन डाइऑक्साइड की एंट्री होती है, अगर नहीं ओपन है तो फिर नहीं होती, ठीक है। तो स्टोमेटा पोर जो है गार्ड सेल से इनकी ओपनिंग क्लोजनिंग होती है। ओपनिंग और क्लोजनिंग से ही पता चलता है कि कार्बन डाइऑक्साइड एंटर कर सकता है अंदर लीफ के या नहीं। So opening and closing of the stomata pore is controlled by the guard cell. Guard cell ही ये कंट्रोल करता है कि स्टोमेटा को ओपन होना है या नहीं। देखो होता क्या है, जैसे ही पत्तों की स्टोमेट जो गार्ड सेल होती है ना उनमें पानी जाए, जैसे ही पानी जाता है तो स्वेल हो जाता है और स्वेल होने के कारण वो खुल जाता है, और जैसे उसमें से पानी निकल जाए तो वो सिकुड़ जाता है और सिकुड़ जाता है तो बंद हो जाता है। यानी कि when water flow into the guard cell, जब गार्ड सेल के अंदर पानी फ्लो करेगा, बहेगा, तो वो स्वेल हो जाएगा। ये तो बच्चों, बच्चों आपको पता ही है, अगर किसी चीज में पानी जाएगा तो वो उसका साइज बड़ा होगा, वो स्वेल हो जाएगा। और जब वो ऐसे ही गार्ड सेल के अंदर जब पानी जाता है तो गार्ड सेल स्वेल हो जाते हैं। स्वेल होने के कारण क्या होता है, उनका साइज बड़ा हो जाता है और प्रेशर से वो ओपन हो जाते हैं और जो स्टोमेटा पोर का जो गेट है वो ख-, खुल जाएगा, ठीक है। तो वो कर्व्ड हो जाएगा और उससे क्या है, स्टोमेटा का पोर ओपन हो जाएगा। और उसी हिसाब से ऑन the other hand जब उसमें से पानी निकल जाता है तो वो श्रिंक हो जाता है, सिकुड़ जाता है। सिकुड़ने के साथ साथ वो स्टोमेटा पोर भी बंद हो जाता है। यानी कि जब पानी आएगा तो वो स्वेल हो जाएगा और स्टोमेटा पोर ओपन हो गया। पानी निकलते समय वो श्रिंक हो जाता है तो स्टोमेटा का पोर श्रिंक हो जाता है। इसी से ही एंट्री एग्जिट है, यानी कि इस टाइम पे ओपन है क्योंकि वाटर एंटर्स, और जब वाटर एग्जिट होगा तो ये फिर से खाली हो जाएगा, तो फिर से स्टोमेटा पोर बंद हो जाएगा। So the large amount of water is also lost from the cells of the plant leaves through open stomatal pore. ठीक है, इसीलिए लार्ज अमाउंट ऑफ जो वाटर है इसमें से रिलीज होता रहता है। जब ये लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर इसमें से रिलीज होता रहता है तो स्टोमेटा उस, उस समय में क्लोज होती है। पानी अंदर आता है तो ओपन होती है स्टोमेटल पोर, पानी बाहर निकलता रहता है तो फिर वो उस टाइम पे क्लोज हो जाती है। So when the plant does not need carbon dioxide, जब प्लांट को लगता है कि प्लांट को कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत नहीं है तो वो स्टोमेटा अपना गेट बंद रखती है, स्टोमेटा बंद रहती है, क्लोज रहती है। And want to conserve water, पानी को बचाना भी चाहती है, तो क्या होता है, स्टोमेटा के पोर हमेशा बंद रहते हैं। ठीक है, आपको क्या याद रखना है, स्टोमेटा जो है वो क्लोज कब होती है, when Plant plants do not need CO2 and wants to conserve water. अच्छा, ये बात तो समझ में आ गई कि प्लांट जब प्लांट को कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत नहीं होती तो वो अपने स्टोमेटा को बंद कर लेती है, पर ये क्या लिखा कि वांट टू कंजर्व वाटर, पानी को भी जब बचाना चाहती है तो भी स्टोमेटा बंद हो जाता है, क्योंकि स्टोमेटा से, क्योंकि स्टोमेटा से ऑल्सो, स्टोमेटा से क्या होता है, लॉस ऑफ वाटर होता है, loss of water in the form of water vapours. जो वाटर वेपर्स की फॉर्म में वाटर का लॉस भी होता है स्टोमेटा से, इस प्रोसेस को बोलते हैं बच्चों ट्रांसपीरेशन। ठीक है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ स्टोमेटा का ये फंक्शन नहीं होता कि उससे कार्बन डाइऑक्साइड एंटर हो रही है, स्टोमेटा का ये भी फंक्शन होता है कि वाटर लॉस होता है वाटर वेपर की फॉर्म में। तो जब पानी को बचाना है तो हम क्या करेंगे, हम नहीं चाहते कि पानी वाटर वेपर की फॉर्म में बाहर आए, इसलिए भी स्टोमेटा का गेट बंद हो जाता है। तो स्टोमेटा क्लोज तब होती है या तो कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत ना हो तब, या फिर क्या हो जब प्लांट पानी को कंजर्व, यानी कि कंजर्व मतलब बचाना चाहता है, सेव करना चाहता है, वो नहीं चाहता कि पानी वाटर वेपर की फॉर्म में जाए, तो भी वो स्टोमेटा का जो क्लोज हो जाती है स्टोमेटा। ठीक है, क्लियर हो गई। और स्टोमेटा ओपन का मतलब क्या होता है ये भी समझ लो। स्टोमेटा जब ओपन होगी तो क्या क्या होगा, carbon dioxide enter inside the leaf, अंदर कार्बन डाइऑक्साइड आ जाएगी, लॉस ऑफ वाटर हो जाता है, लॉस ऑफ वाटर हो सकता है in the form of water vapour, ये हो सकता है जिसे ट्रांसपीरेशन बोला अभी बच्चों। और एक और बात, स्टोमेटा ओपन का मतलब ये है जो ऑक्सीजन बनती है ना, अभी मैंने आपको रिएक्शन करवाई तो रिएक्शन में मैंने क्या कहा कि ग्लूकोज की फॉर्म में खाना बनता है, वाटर रिलीज होता है और carbon oxygen, oxygen exit, oxygen exit, oxygen exit करती है तो भी स्टोमेटा की मदद से करती है। कार्बन डाइऑक्साइड का अंदर आना स्टोमेटा के द्वारा होता है जब स्टोमेटा ओपन होती है। कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अंदर आने के साथ साथ अगर जो ऑक्सीजन बनती है उसका बाहर जाना भी स्टोमेटा ओपन होगी तभी जाएगी। लॉस ऑफ वाटर जो होता है in the form of water vapour, जिसे आपने ट्रांसपीरेशन प्रोसेस कहा, वो भी स्टोमेटा ओपन हो तभी होगी। तो ये तीन चीजें हो सकती हैं अगर स्टोम <clears throat> स्टोमेटा ओपन हो तो ये तीन चीजें होती हैं। स्टोमेटा क्लोज का मतलब ये है कि कोई चीज अंदर बाहर नहीं जा पाएगी। दूसरा, लॉस ऑफ वाटर को बचाया जा सकता है, पानी को कंजर्व किया जा सकता है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, इस इसी चीज से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो oxygen gas produced during photosynthesis, photosynthesis के दौरान जो ऑक्सीजन गैस बच्चों प्रोड्यूस होती है वो भी बाहर कैसे जाती है? स्टोमेटल पोर के द्वारा ही जाती है जब स्टोमेटा ओपन होती है। स्टोमेटा कहाँ प्रेजेंट होती है? Only in the green leaves, सिर्फ और सिर्फ हरे पत्तों में ही स्टोमेटा प्रेजेंट होती है। ठीक है, सो ग्रीन स्टेम, जो ग्रीन स्टेम है ना बच्चों, उसमें भी मिल सकती है, बस क्लोरोफिल होना चाहिए, ग्रीन होनी चाहिए। ग्रीन लीव्स हैं तो लीव्स में मिलेगी, ग्रीन स्टेम है तो स्टेम में मिलेगी। और बच्चों ग्रीन स्टेम है ना तो वो फोटोसिंथेसिस भी करती है, पर थोड़ी कर पाती है, कम कर पाती है, क्योंकि क्लोरोफिल होती है। जहां पर भी ग्रीन हो गया ना, शब्द जुड़ गया, चाहे वो ग्रीन लीव्स हैं चाहे वो ग्रीन स्टेम है, इसका मतलब वो फोटोसिंथेसिस करेगी। क्यों करेगी वो फोटोसिंथेसिस? क्योंकि वहां पर क्लोरोफिल प्रेजेंट है। क्योंकि वहां पर क्या है बच्चों? क्लोरोफिल प्रेजेंट है। अब जो मैंने आपको प्रोसेस समझाई है ट्रांसपीरेशन, वो एक बार सुनो। ट्रांसपीरेशन प्रोसेस क्या होती है? The process in which loss of water in the form of water vapour from the leaves take place. पत्तों से वाटर वेपर की फॉर्म में पानी का गायब होना, गुम होना, उस प्रोसेस को ट्रांसपीरेशन कहते हैं। The loss of water, water का लॉस होना किस फॉर्म में? In the form of water vapours, water vapours की फॉर्म में, वाटर वेपर्स की फॉर्म में वाटर का लॉस होना कहाँ से? From the green leaves, from the aerial parts of the stem. Plant के जो एरियल पार्ट होता है ज्यादातर बच्चों लीव्स, ठीक है, तो लीव्स से ट्रांसपीरेशन होती है। एरियल का मतलब होता है जो मिट्टी में दबा हुआ पार्ट नहीं होता, ऊपर का। तो ऊपर पार्ट क्या होता है? लीव्स होते हैं, स्टेम होती है। तो लीव्स स्टेम्स में से जो वाटर का लॉस होना in the form of water vapour, ठीक है, वाटर वेपर की फॉर्म में पानी का लॉस होना from leaves, from stem, this process is known as transpiration. इसे ट्रांसपीरेशन बोलते हैं। तो पानी देखो, प्लांट बहुत सारा पानी रूट से लेता है, लेकिन सारे पानी का वो इस्तेमाल नहीं कर पाता, तो मैक्सिमम वाटर लॉस हो जाता है वाटर वेपर की फॉर्म में। इस प्रोसेस को ट्रांसपीरेशन कहते हैं। ट्रांसपीरेशन अगर आपको देखना है तो माइक्रोस्कोपिक पोर्स जो स्टोमेटा है ना, जिसके बारे में भी बात हुई है, स्टोमेटा के द्वारा ही ट्रांसपीरेशन होता है। पानी जो भाप की फॉर्म में निकलेगा, रिलीज होगा ना, वो वाटर वेपर की फॉर्म में रिलीज होगा, तो वो स्टोमेटा के द्वारा ही होगा। सो गार्ड सेल्स जो है, अभी मैंने आपको बताया कि गार्ड सेल्स की वजह से स्टोमेटा ओपन क्लोज होती है, तो जब ओपन हो जाती है ना स्टोमेटा, उसी टाइम पर ही वाटर वेपर बाहर आ सकते हैं, क्लोज हो जाती है तो नहीं हो सकते, ठीक है।
जो लास्ट स्लाइड में भी आपको समझाया है। तो अगर आप चाहते हैं रेट ऑफ ट्रांसपीरेशन को नोट करना तो ओपनिंग और क्लोजिंग के हिसाब से होती है। स्टोमेटा ओपन तो ये प्रोसेस होगी, स्टोमेटा क्लोज तो ये प्रोसेस नहीं होगी और उस टाइम आप पानी को सेव कर सकते हो। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया बच्चों अच्छे से। अब हम पढ़ते हैं how plant obtain water for photosynthesis. Carbon dioxide हो गई, अब प्लांट पानी कैसे ऑब्टेन करता है फोटोसिंथेसिस के लिए। जैसे मैंने आपको बताया कार्बन डाइऑक्साइड हवा से चाहिए, तो प्लांट को पानी कहाँ से मिलता है? मिट्टी से, सॉइल से। तो सॉइल से वो वाटर रूट्स में जाता है और रूट्स के द्वारा वो लीव्स तक पहुंचता है। बस इतना शॉर्ट में समझना है पहले, यानी कि the water required by the plant for photosynthesis is absorbed by the root of the plant from the soil through the process of diffusion या ऑस्मोसिस। यानी कि वाटर कहाँ प्रेजेंट होगा? वाटर प्रेजेंट होगा सॉइल में, सॉइल में पानी प्रेजेंट होगा। सॉइल में क्या प्रेजेंट होगा? वाटर होगा। सॉइल से वो वाटर कहाँ जाएगा? रूट्स में, रूट्स ऑफ प्लांट। प्रोसेस क्या होगी? ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस प्रोसेस में कंसंट्रेशन की डिफरेंस की वजह से ज़्यादा से कम कंसंट्रेशन की तरफ क्या जाता है, कोई भी चीज़ जाती है तो ये कहाँ जाएगी? हायर टू लोअर जाएगी ताकि वो बराबर हो सके। तो ऑस्मोसिस के द्वारा क्या होता है कि सोइल से वाटर कहाँ जाता है? रूट्स ऑफ the plant में जाता है। रूट से फिर आगे जाता है वो स्टेम में, स्टेम से, से जाता है लीव्स में, और लीव्स में ही चाहिए, यहीं जाकर वो क्या करेगा? फोटोसिंथेसिस में मदद करेगा। अच्छा, स्टेम से लीफ में, और ये यहाँ पर क्या चीजें हैं? यहाँ पर पाइप लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, जाइलम। रूट से स्टेम और स्टेम से लीव्स में जाइलम, जो कि पाइप लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, और इस पाइप लाइक स्ट्रक्चर से ही पानी इधर से उधर जा पाता है। ठीक है, यानी कि ऑस्मोसिस के द्वारा रूट्स में पानी आता है। कहाँ से? मिट्टी से। तो मिट्टी से रूट्स में पानी आता है, ठीक है, ऑस्मोसिस प्रोसेस से। वो पानी रूट से जाता है, फिर ट्रांसपोर्ट किया जाता है ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ जाइलम की मदद से। जाइलम क्या है? पाइप लाइक स्ट्रक्चर है। तो जाइलम वेसल्स की वजह से जो वो पानी है वो रूट से स्टेम और स्टेम से पत्तों की तरफ जाता है, जहां उसका पहुंचना जरूरी है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस पत्तों में ही हो रही है। तो कार्बन डाइऑक्साइड भी पत्तों में आई थी, पानी भी पत्तों में जा रहा है। कैसे? मिट्टी से रूट्स में, रूट से स्टेम, स्टेम से leaves, with the help of xylem vessels, जो पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनकी वजह से पानी ऊपर जा पाता है, वहां जाकर यूटिलाइज होता है, इस्तेमाल होता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में।
तो हमने दो रॉ मटेरियल के बारे में पढ़ा अभी। एक तो हमने पढ़ा कि कार्बन डाइऑक्साइड कैसे प्लांट को चाहिए, और दूसरा हमने पढ़ा कि वाटर की क्या रिक्वायरमेंट है और वाटर कैसे मिलता है फोटोसिंथेसिस के द्वारा कर, मतलब करने के लिए। ठीक है बच्चों, आई होप आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। अब सनलाइट और क्लोरोफिल का क्या रोल है, वो कैसे मिलती है, ये पढ़ेंगे हम हमारी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आपने इसे अच्छे से रिवाइज करना है। फोटोसिंथेसिस अगली लेक्चर में हमारी कंप्लीट हो जाएगी और वो तभी अच्छे से समझ में आएगी अगर ये आप अच्छे से पढ़ कर आओगे तो। ठीक है बच्चों, अगर आप इसी तरह से पूरे सब्जेक्ट्स अपने पढ़ना चाहते हैं हमसे तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। लेक्चर अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.